नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है ऐसे मुद्दों पर विस्तार से बात करने का जो जनता, राज्य, देश और पूरी दुनिया पर असर डालते हैं। कांवड़ यात्रा 22 जुलाई को शुरू होने वाली है, लेकिन उससे पहले ही कांवड़ यात्रा को लेकर एक नए विवाद ने जन्म ले लिया है, जहां मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने एक आदेश से विपक्षी दलों और कट्टरपंथियों को मिर्ची लग गई है और जो समझदार हैं वो आदेश का पालन कर रहे हैं। इसी के साथ CM Yogi के इस आदेश ने देवभूमि उत्तराखंड में भी एंट्री मार ली है। तो चलिए UP में पैदा हुए नए विवाद पर चर्चा करते हैं। UP में पिछले कुछ दिनों से एक नया विवाद पैदा हो गया है। असल में मुजफ्फरनगर जिला प्रशासन ने सड़क पर दुकान लगाने वालों, खासकर फल के ठेले वालों को निर्देश दिया है कि वो दुकान और ठेले पर अपने नाम का पट्टा लगाएं। सावन के महीने में कांवड़ियों के लिए विक्रेताओं की पहचान स्पष्ट हो, इसीलिए निर्णय लिया गया है, जिसके बाद ये आदेश सुर्खियों में आ गया। जब इस आदेश ने तूल पकड़ा तो मुजफ्फरनगर पुलिस को आदेश वापस लेना पड़ा, लेकिन फिर सूबे की योगी सरकार ने ही पूरे प्रदेश में आदेश जारी कर दिया। योगी सरकार के आदेश पर बवाल मचा हुआ है। इसी बीच UP के ही एक अधिकारी ने बताया कि सरकार कानून के हिसाब से ही ये आदेश पारित कर रही है। मेरठ के बाट माप विभाग के प्रभारी वी के मिश्रा ने बताया कि ऐसे में सवाल है कि अगर ये आदेश कानून के हिसाब से है तो अब इस पर इतना बवाल क्यों? जब कानून लागू हुआ तब विरोध क्यों नहीं किया गया? जब 2006 में ये कानून लागू हुआ था तब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री मुलायम सिंह थे, तो उस समय विरोध क्यों नहीं किया गया था? जहां एक तरफ नेताओं के बीच जुबानी जंग छिड़ी है और लेकिन दूसरी तरफ दुकानों के बाहर नाम प्रदर्शित करने का सिलसिला जारी है। और अब एक एक करके इस आदेश की एंट्री बाकी राज्यों में भी हो रही है, जहां उत्तराखंड और मध्य प्रदेश का नाम योगी के नेमप्लेट मॉडल से जुड़ गया है, जिसे ये साफ हो गया है कि CM Yogi का नेमप्लेट मॉडल हिट हो रहा है। दरअसल कांवड़ यात्रियों की आस्था और शुद्धता की शुचिता को बनाए रखने के लिए सरकार ने ये आदेश दिया है। आदेश हलाला सर्टिफिकेशन वाले प्रोडक्ट बेचने वालों पर भी कार्रवाई करने की बात कही गई है।
आदेश में सभी दुकानों, ढाबा, ठेलों पर अपना नाम लिखना होगा ताकि कांवड़ यात्री जान सके कि वो किस दुकान से सामान खरीद रहे हैं। आपको बता दें कि कांवड़ यात्रा के दौरान श्रद्धालु शुद्धता को लेकर खान पान में काफी परहेज करते हैं। इसको लेकर ही योगी सरकार ने एक कदम उठाया है। इस आदेश के बाद कई दुकानों के नाम बदले गए। आदेश का असर साफ दिखने लगा है। सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और बिजनौर जिले में कांवड़ मार्ग पर ढाबे, होटलों और खाने पीने की चीजों की दुकानों पर मालिक का नाम और रेट लिस्ट लिखने का सिलसिला शुरू हो गया है। शुक्रवार को सहारनपुर में चौरासी और मुजफ्फरनगर में पिछहत्तर प्रतिष्ठानों के नाम के बोर्ड बदले गए। जहां मुजफ्फरनगर में दिल्ली देहरादून नेशनल हाईवे 58 पर स्थित जो दुकान कुछ दिन पहले चाय लवर पॉइंट के नाम से हुआ करती थी, वह वकील अहमद टी स्टॉल हो गई है। पुलिस के आदेश के बाद दुकान को चलाने वाले फहीम ने अपनी दुकान का नाम बदल लिया है। फहीम ने बताया कि इस निर्देश के बाद कांवड़ यात्रा के दौरान उनके काम पर बड़ा प्रभाव पड़ने वाला है। इसी हाईवे पर पहले संगम शुद्ध शाकाहारी भोजनालय नाम का एक ढाबा कुछ दिन पहले तक होता था। अब इस ढाबे का नाम बदल दिया गया है। संगम शुद्ध शाकाहारी भोजनालय की जगह ये सलीम शुद्ध शाकाहारी भोजनालय है। सलीम ने खाद्य सुरक्षा विभाग में इसी नाम से इसका रजिस्ट्रेशन भी करवाया है। इस दुकान को सलीम पिछले 25 सालों से चला रहा है। वहीं दिल्ली देहरादून हाईवे पर ही स्थित साक्षी Hotel के मालिक लोकेश भारती ने बताया कि वहीं आदेश पर बवाल के बाद पुलिस ने कहा कि सभी दुकानदारों से निवेदन किया जाता है कि वो अपनी इच्छा से अपनी दुकानों के बाहर अपना और काम करने वाले लोगों का नाम डिस्प्ले करें। ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि कांवड़िए सावन में कुछ तरह के खानों से परहेज करते हैं। ऐसा आदेश पारित किया गया ताकि कांवड़ियों में किसी तरह का कोई कंफ्यूजन ना हो और धार्मिक तनाव से बचा जा सके। पुलिस ने अपने बयान में कहा कि पहले भी ऐसी घटनाएं हो चुकी हैं जिनसे कांवड़ियों में कंफ्यूजन फैलने से कानून व्यवस्था की स्थिति पैदा हो गई थी। वहीं उत्तर प्रदेश वाली व्यवस्था उत्तराखंड में भी लागू की गई है। उत्तराखंड के हरिद्वार में बड़ी संख्या में कांवड़ में गंगा जल भरने के लिए कांवड़िए आते हैं। इसको देखते हुए हरिद्वार के एसएसपी परमेंद्र डोभाल ने आदेश दिया कि जिले में सभी कांवड़ रूट पर दुकानदार का नाम और पहचान स्पष्ट रूप से लिखी जाए।
जहां UP की तरह ही आदेश उत्तराखंड की पुष्कर सिंह धामी सरकार ने दिया है, तो अब बीजेपी के शासन वाले एक और राज्य में दुकान के बोर्ड पर मालिक के नाम लिखने को अनिवार्य बनाने की मांग हो रही है। दरअसल मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा वोटों से जीतने वाले विधायक रमेश मंदोला ने मुख्यमंत्री मोहन यादव को पत्र लिखकर सूबे में भी UP की तर्ज पर आदेश जारी करने की मांग की है। सीएम को लिखे पत्र में उन्होंने लिखा है कि मध्य प्रदेश के हर छोटे बड़े व्यापारी दुकानदार को अपना नाम बताने में गौरव की अनुभूति हो सके, इसके लिए सरकार को हर स्थायी और चलित दुकान के सामने दुकानदार का नाम लिखना अनिवार्य करना चाहिए। ऐसा करने से समाज में दुकानदार की पहचान स्थापित होगी और सभी दुकानदार अपना नाम और गुडविल बढ़ाने के लिए ग्राहकों को बेहतर सेवा देने के प्रयास करेंगे। आपको बता दें कि मंदोला मध्य प्रदेश के इंदौर दो सीट से विधायक है और उनके नाम सूबे में विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ी जीत दर्ज करने का रिकॉर्ड है। उन्होंने 2023 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस उम्मीदवार चिंटू चौकसे को एक लाख सात हजार सैंतालीस मतों के अंतर से हराया था। ये सूबे में 2023 के विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ी जीत थी। जहां बाकी प्रदेश भी नेमप्लेट मॉडल को अपना रहे हैं, तो वहीं विपक्षी दलों और सत्ता पक्ष में इसको लेकर आरोप प्रत्यारोप शुरू हो गया है। विपक्षियों ने इसे नरसंहार के लिए उकसाने और भेदभाव वाला फैसला करार दिया। उनका कहना है कि यह निर्णय इसीलिए लिया गया है ताकि कांवड़िए केवल हिंदू दुकानदारों से सामान खरीदे और मुस्लिमों को नजरअंदाज करें। लेकिन कुछ हिंदू संगठनों ने इस फैसले की मांग भी की थी। कारण यह है कि फलों पर थूके जाने से लेकर पेशाब वाले पानी में उन्हें धोने तक के वीडियो सामने आए थे। ये मामला शुद्धता और स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ है, क्योंकि कांवड़िए ऐसी कोई भी चीज से बचना चाहिए जो उनकी तीर्थ यात्रा को अपवित्र कर सकते हैं। इसका कारण यह है कि इसमें कई नियम कानूनों का पालन करना होता है। लेकिन कुछ लोगों ने, या यूं कहें कि विपक्षी दलों ने इसे मजहबी मतभेद और रूढ़िवादी का मुद्दा बना दिया है। लेकिन अगर कांवड़िए केवल हिंदू विक्रेताओं से ही खाने पीने की चीजें खरीदना चाहते हैं तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है। आखिर कांवड़ियों के पास ये विकल्प क्यों नहीं होना चाहिए? यही बात सोशल मीडिया पर भी लोग लगातार कह रहे हैं। आखिर ऐसा क्यों है कि नाम छिपाकर ही सामान बेचना है? और ये भी समझ नहीं आ रहा है कि आखिर क्यों ऐसा परिदृश्य बनाया जा रहा है कि ये मुस्लिम विरोधी है। ये केवल अपने काम का नाम दिखाने भर है। मगर इसी बीच एक बहुत ही रोचक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, जिसमें एक मुस्लिम महिला जो स्वयं को सुन्नी बताती है, वो ये कह रही है कि शिया मुस्लिम हर चीज में थूक मिलाकर खिलाते हैं, इसीलिए हम लोग उनसे कोई संबंध नहीं रखते हैं। प्रश्न यही है कि एक पंथ की जो मजहबी प्रक्रिया है उसका शिकार दूसरे मत का पालन करने वाले क्यों बने, और जो कानून पहले से ही लागू है उसी का क्रियान्वयन करने में लोग एजेंडा क्यों खोज रहे हैं? सोशल मीडिया पर एक तरफ जहां सेकुलर लोग इसे मुस्लिम पहचान और भेदभाव के साथ जोड़ रहे हैं, तो वहीं कुछ लोग प्रश्न कर रहे हैं कि अब जब 2006 में ये कानून लागू हुआ था तब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री मुलायम सिंह थे, तो उस समय विरोध क्यों नहीं किया गया था? इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर कर जरूर बताएं। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।